दोस्तों, मैं लेके आ गया हूं आपके लिए एक बहुत ही शानदार वीडियो जिसमें आप अपनी कोई भी खोई हुई फाइल को रिकवर कर सकते हैं। ये देखिए, मेरे पास एक फोल्डर है, फोल्डर में मेरे पास बहुत सारी फाइल्स हैं। यहाँ पे मेरे पास एक्सेल फाइल है, पीडीएफ फाइल है, वर्ड फाइल है, इन सब में मेरा कंटेंट है। मेरे पास इमेजेस हैं, इमेजेस देखिए कितनी सारी इमेजेस हैं। मेरे पास वीडियो फाइल है, म्यूजिक फाइल है और भी बहुत कुछ है। तो अगर ये फोल्डर कभी मेरा डिलीट हो जाता है, फॉर एन एग्जाम्पल मैं यहाँ से इसको डिलीट करता हूँ रिसाइकल बिन में, रिसाइकल बिन से भी राइट क्लिक करके एम्प्टी कर देता हूँ। तो इसको मैं रिकवर कैसे करूंगा? मैंने बहुत इंटरनेट में सर्फ किया और मुझे एक वेबसाइट मिली जिसे हम कहेंगे 4DDIG। मैंने 4DDIG सर्च किया, एंटर किया, सबसे पहली लिंक आती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे एक आपके पास बहुत ही शानदार पेज आ जाएगा। इस पेज में आप विंडोज के लिए भी डाउनलोड कर सकते हैं और मैक के लिए भी डाउनलोड कर सकते हैं। और ट्रस्ट मी गाइस, ये कोई भी फाइल रिकवर कर देगा। मैंने ब्राउज किया, थोड़ा नीचे किया, तो ये देखिए ये कहीं से भी आपकी फाइल रिकवर कर सकता है। वो आपकी रिसाइकल बिन हो, आपके फॉर्मेटेड डेटा हो, कहीं से भी सिस्टम क्रैश हो गया हो या कोई भी रॉ फाइल है, हर एक फाइल वो रिकवर कर देगा। आप नीचे देखिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं, एक नहीं। देखिए वर्ड डॉक्यूमेंट ऑफिस की हमारी अगर कोई भी फाइल डिलीट हो जाती है तो हम उसे डाउनलोड कर सकते हैं। ईमेल्स डिलीट हो जाती है उसे डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो डिलीट हो जाती है उसे कर सकते हैं, फोटोज कोई भी फॉर्मेट कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें जाके डाउनलोड करना है और इंस्टॉल कर लेना है। मैं ऑलरेडी डाउनलोड और इंस्टॉल कर चुका हूं। जैसे ही आपकी एप्लीकेशन लॉन्च हो जाएगी, एक सेकंड के अंदर अंदर एक पेज ओपन होके आ जाएगा, बिल्कुल इस तरीके से। अब आपको बस एक कमांड देना है, बेसिकली आपकी वो जो फाइल लॉस्ट हुई है वो कहाँ से हुई है। तो मेरी जो फाइल लॉस्ट हुई थी, जो पूरा का पूरा फोल्डर डिलीट हुआ था, वो मेरे डेस्कटॉप से हुआ था, राइट। उसके लिए मैंने डेस्कटॉप सेलेक्ट कर दिया और मैंने सिंपल एक स्टार्ट में क्लिक करना है। अब यहाँ पे ये मुझे दिखा रहा है कि एग्जैक्टली कितनी फाइल्स रिकवर कर रहा है ये डेस्कटॉप से। यहाँ पे देख सकते हैं आप ये कितनी फाइल्स रिकवर कर रहा है। थोड़ा सा टाइम लेता है क्योंकि अभी तक जितनी भी मेरे डेस्कटॉप से फाइल डिलीट हुई है ये सारी की सारी रिकवर कर देगा। तो हम इसे 100% होने देते हैं और थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो जैसे ही आपकी ये 100% हो जाएगी, ये आपको एक पॉपअप देगा स्कैन कंप्लीटेड और कितनी फाइल्स आपको मिली है। इसने हमें बोल दिया 80,535 फाइल्स आपको मिली है। तो मैं ओके करूंगा। अब उन फाइल्स को देखने के लिए हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। सबसे पहले आपके यहाँ फाइल ऑप्शन आता है, आप इसमें क्लिक करके सारी की सारी फाइल्स देख सकते हैं। नहीं तो आप वापस अपने ट्री व्यू में आओ, मैं यहाँ पे ट्री व्यू में आता हूँ, तो यहाँ पे भी आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस है। आप इन मल्टीपल ऑप्शंस में से किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो और उसके अकॉर्डिंग आप फाइल्स देख सकते हो। और अगर आपको इन फाइल्स के प्रीव्यू देखना है, उसके लिए आपके एक्सट्रीम नीचे ऑप्शंस आते हैं। ये पहले 3 डॉट्स आएगा, फिर 3 या 4 स्क्वायर्स आएंगे और एक सिंगल स्क्वायर आएगा। तो मैं दिखा देता हूँ ये कैसे देखता है। मैं जाता हूँ अपने फाइल व्यू में, फाइल व्यू में लेट्स टेक मुझे वीडियो फाइल्स देखनी है।
जो मेरी वीडियो फाइल्स डिलीट हुई है ये बोलता है 95 वीडियो फाइल्स, और ये सारी वीडियो फाइल्स मुझे यहाँ पे दिख रही है जो डिलीट हुई है। इनका नेम सेम नहीं होगा, याद रखना नेम हमेशा अलग होता है। तो आपको इन्हें अगर प्रीव्यू करना है यहाँ पे आप ऑप्शन में क्लिक कर सकते हैं तो ये प्रीव्यू भी हो जाएंगी। अगर इसके बाद वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक प्रीव्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे मैं इमेजेस दिखा देता हूँ, इमेजेस प्रीव्यू होने में टाइम नहीं लेता। मैं फोटो में जाता हूँ और यहाँ पे देखिए JPEG, मैं इसको क्लिक करता हूँ और ये देखिए मेरी कितनी इमेजेस यहाँ पे आ चुकी है। अब ये सारी इमेजेस को आप प्रीव्यू कर लीजिए, देखिए कितनी सारी इमेजेस मेरी डिलीट हुई थी। ये सारा आपको रिकवर करना है, जो भी आपको रिकवर करना है आपको सिंपल उस वाले फोल्डर को, जैसे फोटो को करना है, मुझे वीडियोस को करना है, फोटो को करना है, ऑडियो को करना है, इवन जैसे ये देखिए मैं करना चाहता हूं, इनको हटाता हूं, ऑडियो फाइल्स है मेरी, मैं ऑडियो में रिकवर करता हूं। ये बोलता है कहां पे आपको एग्जैक्टली रिकवर करना है। मैंने बोला डी ड्राइव में कर दो। डी ड्राइव में कहां पे एग्जैक्टली, मैंने कहा डी ड्राइव में इंपॉर्टेंट फोल्डर के अंदर रिकवर कर दो और ओके। इसने मुझे बोल दिया टू ऑडियो फाइल्स रिकवर्ड। तो आप व्यू रिकवरी देख लो और यहाँ पे जाके आप देख लो आपकी ऑडियो फाइल वहां पे आपको मिल जाएगी। ये देखिए, है ना इंटरेस्टिंग। तो ये एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड जरूर करना और इसको यूज करना बहुत ही यूजफुल है। मैं नीचे लिंक दे दूंगा, नीचे आपको coupon code भी दे दूंगा, आप लोग यूज करना अपने सिस्टम में कभी भी कोई भी फाइल डिलीट हुई हो आप उसे जरूर वापस ला सकते हैं। चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना।